आप सब आएको कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे so today's video is all about layer cutting so friends मैं आप लोगों को बिल्कुल easy method से layer cut बताऊंगी कि अगर हम लोग parallel नहीं जा सकते हैं हमारे पास time नहीं है तो हम लोग घर पर खुद इसे ही हमारा layer cut कर सकते हैं so friends ये cutting के लिए बहुत easy method से बताऊंगी बट आप लोगों को वीडियो को फुल वाच करना होगा पूरा देखना होगा बिना skip किए अगर आप लोग मेरी चानल पर नहीं होए तो सबसे पहले चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और बैल आइकन को भी साथ में प्रेस कर लेना वीडियो नहीं आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास सब्सक्राइब करने के लिए हमारा अपना हैर कट करने के लिए कौन-कौन सी चीजों की जोरत पड़ेगी तो सबसे पहले यह है टेलकॉम इस तरह की होनी चाहिए बिल्कुल पत्ली होती है यहां से टेलकॉम यह देखीजिए यह टेलकॉम है सेकेंड सीजर जो कि बहुत शाफ होनी चाहिए एंड थर्ड सेक्शन क्लिफ रबबेंड तो फ्रेंस आप लोग को बिना स्कीप किये वीडियो को फुल वाच करना है और बहुत ही ध्यान से देखना है मैं किस तरह से करूंगी और आपको एक चीज की और ज़रत बड़ेगी अवाज़ार wal Śi Logi को बहुत शाफ है कि तो अपने नहीं किया ब्कर सप्रेंस मैं अपने बालों को वेट इस लिए ओर आप लोगों को बालों को वैट करना होगा फिकर्ज करनेे कर्कांग व तो दिशना की है और तेंगल फ्री मैं आप लोगों को बताथी हूं सबस्थे भश्कूराइग और बतज नाट टे में कुल्स के एकट तर तर फिर अपैंगल कर लेंगे ठोड़ा सा बड़ा वाला को लेंगे अब मुत aplaudLA करें हमें वालो मेरे बीकूल टांगल नहीं होना चाहिए इस तरह से हम लोग टेंगर प्री करेंगे अपने हैस को यहां पर हम लोग एक रबर बेंड की हैस से अपने हैस को टाई कर देंगे इस तरह से टाई करना है यह एक से भी जो मैं अभी बताने वाद यह उससे भी इसी मेंटोड है बट मैं दोनों मेटोड के साथ में बताऊंगी बिकोज आप लोगों को और अच्छे से समझ आ जाएगा और ऐसा करने से हमारे हैर्स छोटे बड़े नहीं होगे जो भी हमें एक्स्ट्रा है लग रहे है उसको हम लोग कट कर देंगे इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट कट करना है और विद नोचिंग खोड़ा सा हम लोग नोचिंग भी करेंगे बिल्कुल नेचरल लुक आता है ऐसा नहीं लगता है कि जस्ट हम लोग ने अभी अभी हैर को पटन करेंगे तो फ्रेंट्स यह वाला स्टेप हो गया है हमारा नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे इस तरह से अपने हैर्स को पीछे करेंगे बैक साइड पर क्यों करेंगे जो के होगी हमारी हैर्स के रीचिर्स के पीछे करते हैं में लोग इस तरह से तरह से में इस तदिए इसको भी लोग आगया लाकर, टाई करतेंगे से हमारे रबर बेंट के हेल्थ से, इस तरह से हम लोग टाई करेंगे इसके ही पीछे के बाल हमारे थोड़े रे गये इसकूरलग थे रहे गए है यहां की पार्टिंग करना है और यह बहुत ही इजी मेठर्ड है फ्रेंस इस तरह से जो बाल अगर छूप रहे हैं तो छूपने दो इसी कोई फरक्त नहीं पड़े का हमारी कटिंग में बट जो बाल हमें एक्स्ट्रा लग रहे इसको हम लोग इस तरह से कट कर लेंगे जो फो फोल कर से थोड़े-द्वड़े से पॉइंट जो हमारे टा कर संब् स्प्लेटेनज्स कि रहने अबस वहीं रिमोव होंगे और नोचिंग करना है कर अच्छे लूप के लिए या में इस तरह से सिजर को कड़ा करते हुए इस तरह से नोचिंग करेंगे बहुत इजी में थर्डे फ्रेंज अगर आप लोग इस तरह से करते हो तो कभी भी आप लोगों की कटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आईगे एकम नेग्सट हम लोग जो पार्टिंग करेंगे अभी फर्ड पर्ट जो लेंगे वह यहां से लेंगे हेम ईपती यहां से बहुत अच्छे से पाटिंग करेंगे और जो हमारी है एक्स्ट्रा है उसको अम लोग टाई कर देंगे सेक्शन क्लिप के हैं इस तरह से इस तरह से दिखिए मैं थोले से हमारा वीडियो लंबा होगा चलेगा बढ़ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैंने किस तरह से कटिंग की है यह मेरा आइडिया है इस तरह से ही मैं अपने कटिंग करती हूँ है इसकी मुझे कोई पारलर वारक वगरा नहीं जाना पड़ता है अपन से कर लेंगे आगे करके कारके की तरफ करके ही टाइ करना है the tax and then प्रॉपर शेप में कटिंग होगी, इसको यहाँ पर टाई कर लिया, जो भी हमें एक्स्ट्रा हैर लग रहे हैं, बस सिफ हम लोग उसको ही कट करेंगे, थोड़ी थोड़ी सी, बिल्कुल नॉर्मल से हैर को कट करेंगे, यह दिख लिजे, मैं कितने हैर कट कर रही हूँ, इस अब और हमारी कटिंग होगी, वो होगी, फाइनल कटिंग की, जो हमें बीट से रसे हने, फ्रכंट इसे रसे कटिंग करेंगे, यह दिख उसको हमारे हैं से परेंगे, व्रॉपर्ट करेंगे, कट करेंगे इसके बाद हम लोग किस तरह से संदर को पार्टिशन करेंगे स्टेप बाई स्टेप हम लोग किस तरह से कट करते चलिए इस तरह से यहां पर फोड़ा साथ इस तरह से हम लोग यहां पर कट लगाते हैं आयू को थैपन बेबी घर में चलो ममा आरे ही जलो घर में ममा भी आरे यहां से फिर हम लोग इस तरह से लेंगे इस तरह से हम लोग हमें जो गाइडलाइन मिली है जो हमारी गाइडलाइन है फ्रंट की उसको क्रियेट करते हुए हम लोग कट लगाते हैं चले जाएंगे प्रेंस यह तीज तीन हो गया अभी पोर से आगे से जो छूटता है उसको छोड़ दीजिए उसमें पोई प्रॉब्लम नहीं आएगी बस स्टैप बाई स्टैप कट पीछे में जो भी हमें बड़े हैस दिख रहे है उसको ही हमें कट करेंगे आगे के हैस को बिल्कुल भी क करेंगे जो उसे एंगे हमारी पॉर्थ स्टैप अ terazi की वेरी कि ख olduğ से थी फिंगर में होड़ करेंगे k 쪹 जो पी हमें बड़े हैज दिख रहे है इसके में लोक कट कर देंगे अगर आप लोग करोगे तो प्लीजे एक स्क्रीन शॉर्ट लेकर इंस्ट्राग्राम पर मेरी आईडी है वह में लिंक में डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दे दूगी वहां पर प्लीज मुझे सेंड कर देना और यह देखे किस तरह से हमारी एक एक लियर निकल कर आ रही है इस तरह से हमारी देवाली लियर होगी है इस तरह से प्लेगी में तो सीजर को भी होड़ करना है और इसको भी सीजर को हम लोग रख देंगे यहां पर इसको कट करते हैं क्राउन एरिया के हैस को जैसे ही कट करते हैं हमें गाइडलाइन्स में जाते हुए सो फ्रेंस उसी गाइडलाइन को प्रियेट करते हुए हम लोग आगे के पूरे बाल को उसी तरह से कट करेंगे करते हैं कि अधार के हैसे जो कि हम लोग ने कट कर लिए और इसको में इसको में इसको करते हुए अपने हैर्स को मुझे फारलर वगेरा नगूच आना पड़ता है आपने हैर पर आराम से कटा हुए ऐसे करते हूं इस तरह से करेंगे यह देखने पर टू फिंगर की हैल्प से हम लोग बहुत अच्छी से हमारी होल्डिंग बहुत अच्छी होगी चाहिए हमें कि इसी को कट करना है इतना हमें समझ में आ जा रहा है इसी किस तरह से मेरी लियर इस तरह से हमारी लियर स्टेप बाइस बिल्कुल साफ समझ में आ रही है कि हमारी कटिंग रहुत अच्छी हुई है कि रही को मैं अभी आप लोगों को और करीब और बिखाते हुई यह देखें कटिंग देखो हमारी यह रही हमारी कटिंग इसको भी ओपन करेंगे एंड रेट्स चेक यहां कि हमारी हमस हो गए है कट ऑल्मस्ट ड़न हो चुके इस तरह से करते करा है बिल्कुल साफ समझ में है कि हमारा लेयर कट में कंवर्ट हुआ हमारे है अभी हम लोग यहां कि हैसको भी इससी तरह से सेम मेथट में कट करेंगे सबसे फर्स्ट स्टेप लेंगे इसको हम लोग इसकर से रोल्ट करेंगे फर्स्ट स्टेप बिल्कुल थोड़े-थोड़े से हम बाल लेकर कट करना विकर उसे न हमारी लाइन और सब कुछ हमारा क्रियेट होता है दिल्कुल अच्छे से यह देखो जो हमारे हैस बड़े है उसको हम लो कट कर देंगे इस तरह से कट कर देंगे हमारे हैस को बहुत प्रबलम होती है फ्रेंस वीडियो बनाने के लिए सो बस प्लीज आप लोग थोड़ा से सपोर्ट करो फ्रेंस लाइक और कमेंट करो अगर चाइनल करनी हो है तो सब्सक्राइब कर दो हमारे चाइनल को आपके एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो फ्री में करना होता है प्रेंस प्लीज सब्सक्राइब करो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो कमेंट करो और कमेंट करके बताओ हमें थोड़ा मोल्टिवेशन निमती है हमें अच्छे अच्छी वीडियो बनाने के लिए इस तरह से बत करो और नेक्स्ट भी हम लो देखो किस तरह सी समझ में आ रहा है हमको यहां से अपने हैस लेने है और इसको ऐसे कॉंबिंग करनी है नेक्स्ट हमको यहां पर लानी है यह देखो बहुत ही इजी मेथट है यह मैं बार बार बता रही हूँ बहुत इजी मेथट है अगर हम लोग इस तरह से कट करेंगे हमारे बाल कभी भी चोटे बड़े नहीं होंगे देखो यह देखो कितनी अच्छे से लाइन हमारी आ रही है इसको इल्कुल ऐसे अभी यहां की थोड़ी नीचे रहेगी इस तरह से फ्रेंस मैं मुझे जो भी मेरे अंदर टाइलेंट है मैं सोचती हूँ कि मैं आप लोगों को भी वो सब कुछ सिखा दूँ तो फ्रेंस उसके लिए सिफ आप लोगों को मेरे चैनल को सब्स्राइब करना होगा और वीडियो को लाइक करना होगा और कमेंट करके बताना होगा कि मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है और आप लोग कैसा वीडियो देखना पसंद करते हो ये मुझे बताओ मैं उसी तरह का वीडियो लाऊंगी आप लोगों के लिए इन रही हमारी कटिंग तो friends हम लोग अब इसको चेक करेंगे कि हमारी कटिंग कैसी हुई है तो यहां के जो फ्रंट के हमारे हैस है उसको यहां पर लाके चेक करेंगे यह देख लिजे बिल्कुल प्रॉपर कटिंग हुई है यह हो गया नेक्स्ट हम लोग यहां के हैस को पकड़ेंगे यहां पर चेक करेंगे यह देख लिजे फिर हम लो बिल्कुल प्रॉपर कटिंग हुई है यह देख लोग अभी हम लोग इसको ब्लोर ड्रायर करेंगे और मैं आप लोगों को ब्लोर ड्रायर करने के पाथ दिखाऊंगी बैक का लूप कैसा आया है यह एक एक लेर्स उट उट कर सामने आ रही है यह देखिए अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो या ब्लाइच के से नगरे सो प्लीज आप लोगी कमेंट पर तो दखाएंगे मुझे के मेरे लेचाना का लाइचा नगरे प्रॉपर कटिंग हुई है या नहीं हुई है यह सब कुछ मुझे आप लोगी बताएंगे और यह देखिकि पादासे मारे पन्स का प्रफ़कर करादा प्रीत पर देगे समाय वीसर अमालू की बादा आँ अच्छा देग्राइब जिए कलेब पर फैस लगदेगे तर देखे मैं और लिएपा करें देख होगा यह मैं प्लीष करते होगा देखिए अच्छा लग रहे है अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा या मेरी कटिंग समझ में आई होगी सो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और अगर कुछ पूछना है तो पूछ भी सकते हैं कि मैं आप लोगों के हर कोशन का अंसर जरूर इस तरह से लेट मी चेक इस तरह से में चेक करेंगे जैसर कि मैंने बताया था आप लोगों को हैर्स के बारे में मैं आप लोगों को एक टिप्स देने वाली हो सो फ्रेंट्स टिप्स से फॉसिफ यह ही है कि हमारे हमें बिल्कुल वक्त नहीं मिलता हमारे हैं इसमें करने का सो हम लोग को ऑईलिंग करने के लिए वक्त निकालना होगा एंड रात में और नाइट में स्केल्प में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इस तरह से हमें ऑईलिंग करके उसके बाद नेक्स्ट हम लोग वाश कर सकते हैं बर्ट रात में हम लोग जरूर करेंगे वह हमारे सकेल्प के लिए और हमारे के लिए वहाथ ही अच्छा एक रिक्त रिजल्ट आता है हमारे हैसमें और स्केल्प में देखी इस तरह की कटी हुए है आपको अच्छे लगा वीडियो अच्छे लगा तो लाइक जरूर करना फ्रेंट्स और मेरी टीप यही रोगी मेरे बाल दिख लिजे कैसे अच्छे या नहीं यह भी मुझे आपी लोग बताईए अगर मैं यहां से भी थोड़ा सा टाय कर दू इस तरह का इस तरह के हैस कि मैं आप लोगों को एक टिप्स दूँगी यह वीडियो सिफ और सिफ आप लोगों के लिए थोड़ा सा लंबा है पीज देख लीजिए बॉच कीजिए अगर आप लोग बॉच करोगे तभी समझ में आएगा कि मैंने किस तरह से कटिंग की सो नेक्स्ट मैं आप लोगों को बता रही थी कि मैं आप लोगों को यह विताऊंगी कि किस से लिए घर करनी हैं अगर मजबूत होना बहुत ज़्यादा जरूरी है बस मैं यही कहना चाहती हूं अगर हमारा इसकेल्प हमारी जड़ मजबूत होगी तो हमारे है अच्छे होंगे ही होंगे सो रिजल्ट आपके सामने है मेरे कटिंग का रिजल्ट सब कुछ आपके सामने है यह देखीजिए और बबाई अल्ला आपिस वीडियो चला है तो लाइक जरूर करना और सब्सक्राइब का कोई चार्जिस नहीं है सब्सक्राइब करने के प्लीज सब्सक्राइब करना और बाचु में साइब में एक बेल आइकोन है उसको भी प्रेस करना बिकाज मेरी सबसे पहले मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा उसक्राइब कर दो करें एक जाएब करने एंगारा ओपीज सबसे है वाई आपीज सबसे है